इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।
प्रश्नोत्तर रत्न मालिका में अगला श्लोक है, कहा पूज्या। क्या प्रश्न है? पहला प्रश्न है, कहा पूज्या, पूजनीय कौन है? पूजनीय कौन है? सद्वृत्तः, सद्वृत्त पूजनीय है, अर्थात चारित्र के धारी पूजनीय है। पूजनीय कौन है? सच्चरित्र व्यक्ति पूजनीय है। चारित्र की पूजा है, संयम की पूजा है। ज्ञान तो किसी को भी हो सकता है, लेकिन ज्ञान की पूजा नहीं है। ज्ञान की पूजा तब है जब चारित्र से सहित हो। मूक माटी में आचार्य ने लिखा कि माथे की धूल नहीं लगाई जाती है, चरणों की धूल लगाई जाती है। कहाँ की धूल लगाई जाती है? सिर पर बिहार करके आए हैं, सिर पर धूल जम गई है तो सिर की धूल निकालो और अपने माथे पर लगाओ, ऐसा देखा क्या तुमने? नहीं। सामने वाले के माथे की धूल निकाल के अपने माथे पर लगाओ, नहीं। जिन पैरों से चल चल करके आए हैं, जिन पैरों ने गांव गली नगर के रास्ते नापे हैं, जिन पैरों ने चलने में परिश्रम किया है, उन पैरों में लगी हुई धूल माथे पर लगाई जाती है। चरित्रवान व्यक्ति के पैर पूजनीय होते हैं। हाँ, पूजा माथे की नहीं होती है, पूजा चरणों की होती है। पूजा किसकी होती है? चरणों की होती है। ये बहुत बड़े ज्ञानवान हैं तो इनके माथे का प्रक्षाल करके गंधोदक ले लो। किसका प्रक्षाल करके गंधोदक ले लो? माथे का प्रक्षाल करके गंधोदक ले लो, क्योंकि ये बड़े ज्ञानवान हैं। नहीं, ज्ञानवान हो या ना हो, चरित्रवान होना जरूरी है। और फिर चरणों का प्रक्षाल करके गंधोदक लिया जाता है। कहा पूज्या सद्वृत्तः कम अधनम आचक्षते चलित वृत्तम। क्या कम अधनम, निर्धन किसको कहा जाता है? निर्धन किसको कहा जाता है? चलित वृत्तम, स्खलित चरित्र वाला निर्धनी माना गया है। उसके पास कुछ धन बचा ही नहीं, दरिद्र हो गया, गरीब हो गया, दर दर की ठोकरें खाने वाला भिखारी हो गया। आदमी पैसे से धनी हो या पैसे से गरीब हो, इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। आप चारित्र के क्षेत्र में धनी हो या नहीं, आपके पास चारित्र है तो आप धनवान हो, और चारित्र नहीं हो तो धन संपन्न व्यक्ति भी दरिद्र माना जाता है, क्योंकि चारित्र बहुत बड़ी संपदा मानी गई है। संयम को बहुत बड़ी संपदा कहा गया है। हाँ, इसलिए चलित वृत्त को निर्धन कहा गया है। निर्धन, दरिद्र, गरीब, कोई कीमत नहीं उसकी। और क्या कहा गया? केन जितम जगमेतत, किसके द्वारा जग जीता गया? किसके द्वारा जग जीता गया? सत्य तितिक्षावता पुंसाम, सत्यवान के द्वारा, तितिक्षावान के द्वारा। तितिक्षा क्षमा को कहते हैं। सत्यवादी के द्वारा और क्षमावान के द्वारा ये जग जीत लिया गया है। जग को जीत लिया।
जिसने राग द्वेष कामादिक जीते, सब जग जान लिया। बस उसने सब जग जान लिया, सब जग को जीत भी लिया। राजाओं के लिए सम्मान डर से दिया जाता है, उनके आश्रय से दिया जाता है कि इनके आश्रय में है, इनके संरक्षण में है, आज्ञा का उल्लंघन नहीं कर सकते, डर करके उन्हें सम्मान दिया जाता है। उनकी एक तरह से बहुमान सम्मान कुछ भी कहो, लेकिन पूजा डर के कारण नहीं होती है, पूजा तो हृदय के भावों के द्वारा होती है। हाँ, तो ऐसा चरित्रवानों का स्वरूप समझ करके संयमी व्यक्ति के लिए जो पूजा की जाती है वही पूजनीय कौन है? सच्चरित्र व्यक्ति ही पूजनीय है। यश तो उन्हीं का होता है, नाम तो उन्हीं का लिया जाता है, प्रशंसा उन्हीं की की जाती है। जीते जी भले ही उनको उतना सम्मान ना मिले, लेकिन गुणवान को यहाँ से जाने के बाद ज़्यादा याद किया जाता है। हम्म, पूजा किसकी? चरित्रवान व्यक्ति की। निर्धन किसको कहा गया है? इसके पास तो कोई धन नहीं है। धन के पीछे कब तक पड़ा है आदमी? धन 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 करते करते धन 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 करते करते निधन हो गया। क्या हो गया है? धन धन करते निधन हो गया और धन धन करते निर्धन हो गया, इकट्ठा ही नहीं कर पाया धन, और धन धन करते निर्धन का निर्धन रहा और निर्धन निर्धन रहते रहते निधन हो गया, लेकिन धन्य नहीं हो पाया। क्या? धन्य नहीं हो पाया। निर्धन किसको कहा गया? स्खलित चरित्र वाले को निर्धन कहा है, दरिद्री कहा है। चारित्र से पतित है, दरिद्री है कहा जाता ना। धन चला गया तो विचार करो कि कुछ नहीं गया। स्वास्थ्य में गिरावट आ गई तो समझ लो थोड़ा कुछ चला गया, लेकिन अपने जीवन का संयम चला गया तो समझो सब कुछ चला गया।
Wealth is lost, nothing is lost. Health is lost, something is lost. What character is lost, everything is lost. सब चला गया। इसलिए चारित्र की पूंजी को संभाल करके रखो, चारित्र की संपदा को संभाल करके रखो। दुनिया में बहुत दुर्लभ है, आना दुर्लभ है, टिकना दुर्लभ है, बढ़ना दुर्लभ है और उसका संरक्षण भी दुर्लभ है। सब में दुर्लभता जुड़ी हुई है। संस्कृत में भी कहा जाता है, वित्तम ही नष्टम किंचित ही नष्टम, वित्त गया तो थोड़ा सा नष्ट हुआ। स्वास्थ्यम ही नष्टम किंचित विनष्टम, स्वास्थ्य गया थोड़ा सा गया। वृत्तम ही नष्टम सर्वम विनष्टम, वृत्त यानी चारित्र गया, सब कुछ नष्ट हो गया। तस्माच्च वृत्तम परिरक्षणीयम, इसलिए वृत्त यानी चारित्र की रक्षा करते रहना चाहिए। और किसके द्वारा संसार जीता गया? संसार को किसने जीता है? वैसे तो संसार को कोई आज तक जीत नहीं पाया। धरती कैसी है? बड़े बड़े सूरवीर आए, ए हमारी, ये हमारी, ये हमारी कह करके चले गए, और वो धरती आज भी यहीं की यहीं है। हमारी धरती, हमारी धरती, हमारा राज्य कहने वाला चला गया, और जिसे अपना बना रहा था वो यहीं पर छूट गया। हम्म कश्मीर से कन्याकुमारी भारत एक है। अब बताओ, कन्या भी है और कुमारी भी है। अब धरती पूरी की पूरी धरती कन्या है, कुमारी है, तो कौन वर्ण कर पाएगा? कोई वर्ण नहीं कर सकता। आते हैं राजा महाराजा, अपनी अपनी जमीन, अपना अपना राज्य बनाते हैं और चले जाते हैं। धरती आज भी वहीं के वहीं है, वहीं के वहीं है। तो ये संसार किसके द्वारा जीता गया? सत्य तितिक्षावताम पुंसा, सत्यवादियों के द्वारा।
क्षमावानों के द्वारा ये संसार जीत लिया गया है। किनके द्वारा? सत्यवादियों के द्वारा। सत्यवादी का बड़ा महत्व है भैया। हाँ, बहुत हिम्मत का काम है। सत्यमेव जयते कहना आसान है, लेकिन सत्यमेव जयते का जीवन बनाना कठिन है, आसान नहीं है। बड़ी परीक्षा होती है। बात बात में झूठ बोलने का मन होता है। झूठ के बगैर आदमी सोचता है कि झूठ के बगैर हमारा काम ही नहीं चलेगा, लेकिन ध्यान रखना, झूठ का बाजार भी सत्य के लेवल से ही चलता है। नकली माल भी असली लेवल से बिकता है। अगर नकली माल पर नकली लेवल लगा दो, ये माल नकली है ऐसा लिख दो पर्चे पर, तो कोई नहीं खरीदेगा। अंदर नकली माल भर दिया और ऊपर से असली का क्या लेवल लगा दिया, बस बिकेगा तो सत्य ही बिकेगा, टिकेगा तो सत्य ही टिकेगा। असत्य ना बिकता है और असत्य ना टिकता है। बिकता भी नहीं, टिकता भी नहीं। बिकता और टिकता तो सत्य है। अब ये बात अलग है कि असत्य का बोलबाला है, असत्य की भीड़ भाड़ है, असत्य का बाजार गर्म है, लेकिन मार्केट तो सत्य से ही चलेगा ना। जितने भी पैकिंग हो रही है अंदर भले ही कुछ भरा हो, लेकिन ऊपर से तो क्या बताया जाता है, यह नंबर एक का माल है। नंबर एक बिक रहा है, नंबर दो नहीं बिक रहा। ये माल नंबर दो का है, लिख करके आप बेचो, कोई नहीं खरीदे। खरीदेगा क्या? नहीं खरीदेगा। इसीलिए सत्यवादी बनो। कठिनाई आती हैं, परेशानी आती हैं, घर गृहस्थी में छोटी मोटी झूठ तो आप बोलते रहते हो, लेकिन बड़ी झूठ से बचना, किसी का अहित ना हो जाए, अनर्थ ना हो जाए, ऐसे असत्य से बचना और सत्य का व्यवहार करना, सत्यवादी और क्षमावान। क्या बात है, क्षमावान तो क्षमावान है, कुछ भी कह दो मुस्कुरा के टाल देता है, मुस्कुरा के टाल देता है।
जो काम ताकत से नहीं बनते हैं वो काम प्रेम से मुस्कुराने से बन जाते हैं। क्या? हाँ, कितनी भी चोट कर दो, कितनी भी ताकत लगा दो, हो सकता तुम्हारा काम ना बने, लेकिन प्रेम से, सरल भावों से अगर मुस्कुरा दोगे तो हो सकता तुम्हारा काम बन जाए। हथौड़ी ताले को तोड़ रही है, हथौड़ी से ताले पर चोट की जा रही है, ताला खुलने को तैयार नहीं, चोट पर चोट दिए जा रहे, ताला चिपकने लगा, टूटने लगा, लेकिन खुलने को तैयार नहीं। एक अनुभवी बूढ़ा आदमी आया, भाई साहब ये क्या कर रहे, क्यों गुस्सा निकाल रहे? बोले ताला नहीं खुल रहा है, चाबी गुम गई है, चाबी गुम गई, ताला नहीं खुल, इसको मैं हथौड़ी से तोड़ दूंगा। साहब ये ताला है, ऐसे नहीं खुलता, तुम कितनी चोट करते रहो खुलेगा नहीं। उसने गौर से ताले को देखा, जेब में से एक बारीक सी चाबी निकाली, कहा इसको लगा दो इसमें। उसमें लगाया, घुमाया, ताला खुल गया। लिखने वाले ने क्या लिखा? किसी की गांठ ग्रंथि खोलना है, हृदय की गांठ ग्रंथि खोलना है तो उस पर चोट करने की जरूरत नहीं, उसके हृदय का स्पर्श करने की जरूरत है, उसके अंतरंग भावों को स्पर्श करने की जरूरत है। आप ताले पर चोट पर चोट करो, खुलेगा नहीं, लेकिन जरा सी सुई, जरा सी चाबी अंदर गई, ताला खुल गया। आप किसी के भावों का स्पर्श करके तो देखो, गांठ ग्रंथियां अपने आप खुल जाती हैं। इसलिए मैं बार बार कहा करता हूं कि जो काम ताकत लगाने पर भी नहीं होते हैं, वो काम आसानी से मुस्कुराने में हो जाते हैं। सत्यवादियों का जीवन और क्षमावानों का जीवन ऐसा ही है। क्षमावान धरती पर सामान्य नहीं होता है, बहुत बड़ी बात होती है। कोई कुछ भी कहे जाए, कैसा भी व्यवहार कर दो, फिर भी मन में खिन्नता ना लाए, फिर भी कोई विकल्प ना करे, प्रसन्न और मुस्कुराता रहे, बहुत बड़ी बात है। चार पंक्तियां हैं। मारना है गर किसी को मार दो एहसान से, मारना है गर किसी को मार दो एहसान से, क्या मिलेगा गर किसी को मार दोगे जान से।
मारना है गर किसी को मार दो एहसान से, क्या मिलेगा गर किसी को मार दोगे जान से। जान से मारा गया वापस कभी आता नहीं, जान से मारा गया वापस कभी आता नहीं, और एहसान का मारा हुआ फिर सर उठा सकता नहीं, एहसान का मारा हुआ फिर सर उठा सकता नहीं। ये पंक्तियाँ आप सभी के लिए आज के संदर्भ में प्रासंगिक हैं, सार्थक हैं, और इन्हें संजो करके आपको रखने की ज़रूरत है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।